मेरठ के लोहिया नगर थाना क्षेत्र के जाकिर कॉलोनी में तीन मंजिला मकान गिर गया। इसमें एक ही परिवार के करीब आठ से दस लोगों के दबे होने की सूचना है। साथ ही इस मकान के सबसे नीचे वाले एरिया में एक डेयरी थी जिसमें पशुओं के दबे होने की सूचना प्राप्त हुई है। स्थानीय पुलिस और बचाव टीम मौके पर पहुंच गई है। राहत और बचाव कार्य जारी है। इस समय मौके पर फायर ब्रिगेड की गाड़ियां पुलिस रेस्क्यू ऑपरेशन चला रहे हैं। एस एस पी विपिन टांडा मौके पर पहुंच गए हैं। उन्होंने बताया कि मकान गिरने से एक ही परिवार के आठ से दस लोग मलबे में उनके दबे होने की आशंका है। मलबे से भी दो व्यक्तियों को सही सलामत बाहर निकाल लिया गया है। बचाव और राहत कार्य लगातार जारी है।
इसमें एक तीन मंजिला मकान है जिसकी अभी भरभरा कर गिर पड़ा है और इसमें कुछ आठ से दस लोग होने की संभावना आसपास के लोग जता रहे हैं। दो लोगों को बचाया भी गया है और यहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन हेतु टीमें लगी हैं, फायर की टीम है और साथ में जो पुलिस है स्थानीय वो भी लगी है, प्रशासन के तमाम अधिकारी मौजूद हैं और प्रयास यही है कि जल्द से जल्द जो भी अंदर हैं उनको निकाला जाए। अभी तक कोई कंफर्म्ड कैजुअलिटी इसमें नहीं आई है, बल्कि दो लोग जिंदा निकाले गए हैं और भी हम प्रयासरत हैं कि तीन लोग निकाले गए हैं और भी प्रयासरत हैं कि और भी लोग निकाले जा सकें।
इस खबर पर और जानकारी के लिए चलते हैं मेरठ में मौजूद हमारी संवाददाता संगीता श्रीवास्तव के पास। संगीता, इस समय वहां जो दुर्घटना स्थल है वहां पे क्या हालात हैं? संगीता।
हेलो,
हाँ संगीता, आपको आवाज मिल रही है?
बताना चाहूंगी कि मेरठ के जाकिर कॉलोनी में एक हादसा हुआ है।
जी
जो एक तीन मंजिला इमारत थी वो काफी पुरानी थी और उसमें अचानक ही वो गिर गई, क्योंकि यहाँ पर तीन दिन से सुबह शाम लगातार बारिश जारी है, जिसमें एक ही परिवार के आठ से दस लोग जो है वो दबे हो, होने की आशंका जताई जा रही है।
जी
पुलिस प्रशासन और राहत बचाव कार्य मौके पर मौजूद है और क्योंकि इस समय भी काफी बारिश हो रही है तो राहत कार्य करने में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।
जी
और इसके साथ साथ ही क्योंकि उसके ग्राउंड फ्लोर पर एक डेयरी थी जिसमें पशुओं के भी दबे होने की आशंका है और लगातार जो है बचाव कार्य चल रहा है, जिसमें से दो लोगों को बिल्कुल आ, मतलब ठीक से निकाला निकाला गया है और हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है।
जी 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 संगीता, हम आपसे हमको ताजा जानकारी देने के लिए इस घटना पे आपका बहुत बहुत धन्यवाद और इस मामले पर हम आगे आपसे जानकारी लेते रहेंगे। अभी के लिए धन्यवाद।